वैश्विक बजारी करण के इस दौर में जहां एक और बड़ी संख्या में लोग शॉपिंग मॉल्स की और रुप कर रहे हैं तो वही ऑनलाइन शॉपिंग के बढ़ते क्रेज ने खरिदारी की दुनिया को ही बदल दिया है ऐसे में दुनिया भर की पारण परिक बजारें अपने अस्तित्व को बचाये रखने के जद्दो जहद में लगी हुई हैं इन ही बजारों में से एक यूपि की राजदानी लखनों में लगने वाला नखास बजार जो नवाबी दौर से ही अपनी एक खास पहचान बनाए हुए है आज अपने सरूप को बचाने के लिए संगर्श रत है देखें ये बाज़ार है नखास यह नखास क्योंकि लखनों में दो बाज़ारे थी एक थी खास बाज़ार और एक थी नखास नवाब आसफ दौला ने 1775 में जब अपना कैपिटल फैदाबाद से लखनों शिफ्ट किया तो बहुत से पुराने जो फैदाबाद में मौले थे या नाम थे बाज़ारों के उसके नाम लखनों में भी रखे और एक नाम उसका नखास भी है कहते हैं एक जमाने में इस बाजार में एक चोर बाजार भी लगा करती थी जहां आसपास के चोर अपनी चोरी का समान बेचने आया करते थे आज भी यहां इस तरह के समानों की बिक्री प्रायहा देखने को मिल जाती है बाजार के बीचो बीच स्थिद जामा मस्जिद जहां की पहली नमास के बाद अल सुबा ही यहां दुकाने लगना शुरू हो जाती है आसपास के शहरों और गाउं से आये दुकानदार फुट पात पे ही अपना समान सजाने लगते हैं इन व्यपारियों और उनके परिवार के जीवको पारजन का मुख श्रोत इस सापताहिक बाजार से होने वाली आमदनी ही है ऐसे बहुत से दुकानदार हैं जो पीडियों से इस बाजार में दुकानदारी करते आ रहे हैं नए और पुराने बर्तनों के व्यपारी इलियास इनी में से एक है हम यहाँ गहे हैं? इल्यास का घर इसी बाजार के पीछे है, इनके परिवार में 18 सदस्य हैं, जिनका भरण पोशन इसी दुकान से होता है इस लोग है, आप कैसे अपना जियोंने अपन करते हैं, जोएंट फैमली है, अपना सफसाथ में रहते हैं किते लोग हैं आपके हैं, शत्रह अच्छार जिनका आपका क्या काम है, आप वही गैस का है देखने में आम भारती बाजारों की तरह, दिखने वाली है सापताहिक बाजार, कम कीमत पे खरिदारी करने के शौकीनों की पसंदीदा जगा है इस बाजार को और खास बनाती है, इसमें लगने वाली कबाड़ी बाजार, जहां पर आपको ऐसी वस्तुए मिल सकती हैं, जिन्हें और कहीं खोजना काफे मुश्किल होता है जाला इस बाजार की एक और खासियत है, यहां की चड़िया बाजार, यू तो इस बाजार में कबूतर, लाल, तीतर, बटेर, कववा, मैना जिसी चड़ियों की विक्री होती है लेकिन अक्सर प्रतिबंदित नसल के पक्षी भी यहां देखने को मिल जाती है खास के चौरा है के उपर एक चड़िया बाजार है, वहां के उपर बहुती नाया प्रसिम की चड़िया यह तो मिलती ही है और आम तोर से जाड़ों के जमाने में उस जमाने में तीतर है, बटेर है, मुरगाबिया है, बत्तखे हैं यह पालने के लिए जो लोग खरगोश हैं, लाल, चिर्कुए, डॉक्टर जो इस तरह की चड़िया पाली जाती हैं यह लग बर्ड्स हैं, और एक चीज़ और कवे, क्योंकि यहाँ पर अक्सर ऐसा होता था कि जो लोग सद्का उतरवाते थे, तो वो नखास जाके कवे अपने उपर से उतरवाते थे, यानि आज़ात करवाते थे तो अब धीरे धीरे जब से यह कंडिशन्स लगने लगी हैं, वाइल लाइफ वाली तो पकरदकर होती है, लेकिन फिर भी नखास के चौराये पर वो चुड़िया बाजार जो है, अभी बहुत पॉपलर है, और वहां के ओपर काफी नायाब बर्ड्स जो हैं, वाइल लाइ तो वहीं खान पान की भी पूरी वेवस्था है, इस बढ़ती हुई प्रतिसपर्धा में नीम हकीम और जड़ी भूटियों के फ्रिदारों की संध्या भी कम नहीं हुए है, समाज हो, अर्धविवस्था हो या फिर संस्कृति, कोई भी समय की गती से प्रभावित हुए बिना नहीं रहा है, बस बदला है तो इन बाजारों का स्वरूप, मगर इनकी एहमियत आज भी उतनी ही बरकरार है, श्रावित है, बस बदला है, बस बस्ता नहीं है,